मैंने लगभग एक सवा महीने पहले एक वीडियो डाली थी जिसका नंबर था 260 नंबर। उसमें मैंने सितंबर माह में जो एक वर्ष के पौधे हो गए थे, यानी कि जो किसान भाइयों ने जुलाई, अगस्त और सितंबर में लगाए थे, उन पौधों की कटिंग के बारे में मैंने बताया था कि कटिंग क्यों है करनी चाहिए और क्यों ज़रूरी है। आप उस वीडियो की जो उसका मुख्य पेज है उस पर देखिए कि एक पौधा जिसमें केवल तीन डंडियाँ दिखाई गई हैं और मैं बैठा हुआ हूँ उन डंडियों अब उन पौधों में क्या काम करना है और आपको अब वे पौधे कैसे लगेंगे, आज मैं आपको ये दिखाऊंगा। किसान साथियों, आप सबका हार्दिक स्वागत है अमेजिंग किसान के यूट्यूब चैनल में। मैं हूं डॉक्टर अनिल कुमार त्यागी। ये जो मेरे पौधे हैं जो आप देख रहे हैं, ये वही पौधे हैं। ये देखिए, यहाँ से देखिए, इस अगले पौधे को देखिए, अब इस पौधे को देखिए, ये वाला पौधा ये देखिए, और कितना अच्छा इनमें फुटान है। अक्सर मैं अपनी वीडियो में इस बाग का, जो मेरा ये भाग है बाग का जिसमें 60 पेड़ हैं, इनको दिखाता रहता हूँ। आप थोड़ा इस चीज़ को ध्यान से देखना कि ये मेरी पहली कटिंग थी, यहाँ से नीचे से, यहाँ से ये मेरी दूसरी कटिंग थी और ये मैंने तीसरी कटिंग की है इन पे, ये यहाँ से ये वाली जो अंतिम कटिंग है ये मेरी, ये देखिए, ये मेरी अंतिम कटिंग है। इसके बाद इसमें कितना फुटान हुआ है ये देखिए, इतने कल्ले चले हैं, जबकि मुझे इतने कल्लों की आवश्यकता नहीं है, चूँकि मेरा ये कैनोपी का अंतिम चरण है। अगर आप तीन बार सही कटिंग कर लेते हैं, यानी कैनोपी मैनेजमेंट बिल्कुल सही हो जाता है, जिसे हम छत्रक प्रबंधन भी कहते हैं। किसान साथियों, आप कितने भी प्रपत्र पढ़िए जो हॉर्टिकल्चर के वैज्ञानिकों ने लिखे हैं, उनमें लिखा है कि पहली कटिंग दो फीट से करते हैं और दूसरी कटिंग जब तीन या चार शाखाओं का चयन करते हैं उन्हें डेढ़ फीट से काटिए और फिर उनमें से भी चयन करिए। किसान साथियों, पहली बात से मैं सहमत हूँ, लेकिन बाद की दो बात से सहमत नहीं हूँ, और क्यों नहीं हूँ ये मैं आप आज को सिद्ध कर कर दिखाऊंगा। आप देखिए इस एक साल के पौधे को कि मैंने पहले इसका निर्माण किया है। ये देखिए कितनी अच्छी इसकी, जैसे मैंने कल नींबू का पौधा दिखाया था, कितनी अच्छी शाखा बन गई, ये देखिए ये बन गई, ये शाखाएं बन गई। अब कई खेतों में मैं जाता हूँ, जो किसान भाई मुझे बुलाते हैं और वो कहते हैं कि हम शाखाएं कितनी दूरी से काटें। आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है कि पहली कटिंग के बाद जो तीन शाखाएं रखती हैं उनकी लंबाई कितनी होनी चाहिए और कितनी दूरी पर काटना चाहिए। मैं आज आपको उसका एक फार्मूला बताता हूँ।
आप मान लीजिए कि आपकी जो दो लाइन है उनके बीच की दूरी कितनी है और पेड़ के बीच की दूरी कितनी है। हम ये मानकर चलते हैं कि हमारी वर्गाकार विधि से पौधे लगे हुए हैं कि अर्थात 10 बाई 10 या 12 बाई 12 या 15 बाई 15 पर है। इसको एक हम फार्मूले के रूप में प्रस्तुत करेंगे। अब मान लीजिए दो पौधों के बीच की दूरी और लाइन के बीच की दूरी को हम x कहते हैं। अब हमें जो दूसरी कटिंग करनी है जिसमें शाखा रखनी, अगर आपकी सघनता बहुत अधिक है तो आप शाखा को छोटा रखिए, चूँकि नहीं तो बाद में पौधे बढ़ जाएंगे, और अगर आपकी दूरी ज़्यादा है उसी अनुपात में बढ़ाइए। ये 6 इंच से लेकर और आपकी 1.5 फीट तक भी हो सकती है। 6 इंच से 8 इंच, कहीं 6 इंच हो गई, कहीं 8 इंच हो गई, लेकिन 1.5 फीट से बड़ी नहीं होनी चाहिए। इसी तरह से जो तीसरी कटिंग होगी उसमें भी शाखा का चयन इसी प्रकार करना होगा। आप ये देखिए, मेरे जो ये पौधा है ये 10 बाई 10 पर है। अगर मैं इसे, ये देखिए मैंने ये मुश्किल से एक बिलान से भी कम रखी है। ये देखिए यहाँ पर जो दूसरी कटिंग है ये यहाँ पर एक बिलान से भी कम रखी है, यानी ये 1 फीट नहीं है। अगर मैं इसे 1 फीट कर दूंगा और 1 फीट ये है तो ये शाखाएं यहाँ तक आ जाएंगी और मेरा छत्रक प्रबंधन बिल्कुल ही बेकार हो जाएगा। मैंने कई वैज्ञानिकों से बात की, उनके प्रपत्र पढ़े और मुझे ये लगा कि ये बात बिल्कुल भी सही नहीं है। हाँ, छत्रक बनाने का जो तरीका है वो बिल्कुल सही है, लेकिन जो दूसरी और तीसरी और चौथी कटिंग में जो हमें लंबाई रखनी है वो बिल्कुल भी सही नहीं है। आप चाहें तो मेरे बाग में आकर देख सकते हैं और इस प्रकार मैंने कई बाग सही भी किए हैं। आप एक चीज़ का और ध्यान रखिए, ये देखिए, ये जो यहाँ पर जो दो पौधे हैं, अगर मैं इनमें इनकी लंबाई बहुत ज़्यादा कर दूं तो ये बिल्कुल मिल जाएंगे। मैंने थोड़ा इनको यहाँ पर मेरे पौधे नर्सरी के रखे हुए थे तो मैंने इनकी बड़ी शाखाएं काट दी थी। इनसे मैंने सर्दियों का फसल लिया है और खूब फसल आया है जो कि काफ़ी टूट चुका है और अब मैं इनसे अगले वर्ष सर्दियों का फसल फिर लूँगा। देखिए मैंने कितना मैनेज किया हुआ है। अभी भी आप देखिए इनके 10 फीट के दूरी पर लगे हुए पौधों में इतनी दूरी है, जबकि ये 2.5 साल के पौधे हो चुके हैं। अब आइए कि आपको इनका जो थिनिंग करनी है वो मैं पहले बता चुका हूँ, कितनी शाखाएं रखनी है उतनी शाखाएं रखिए और बाकी को हटा दीजिए, जिससे कि पौधे तेज़ी से बढ़ेंगे। इसकी अब कटिंग फरवरी में नहीं होगी। ये पौधे, ये शाखाएं मई तक बढ़ेंगी और मई में जाकर जब हम कटिंग करेंगे तो इनसे हम फल लेंगे। ये ध्यान रखिए, अगर आपने सितंबर में कटिंग करी है, या अक्टूबर के 15 अक्टूबर तक कटिंग की है तो आपको इनकी फसल इसमें बरसात वाली नहीं लेनी है, आपकी इनकी अगली कटिंग मई में करनी है और तब आपको सर्दियों की फसल मिलेगी। एक बात हम बात में करते हैं कि इनमें हमने खाद दिया है। आप देखिए जिस प्रकार मैंने नींबू का बताया था, मैं पौधे में यहाँ तक कभी भी खाद, ये देखिए यहाँ तक छोड़ा हुआ और ये मेरा खाद पड़ा हुआ है, ये देखिए। तो मैं क्या करता हूँ कि पौधे से लगभग कम से कम आठ इंच तक खाद नहीं देता और फिर थाला बनाता हूँ और उस थाले में खाद देता हूँ। खाद की क्या मात्रा होगी वो मैं बताऊँगा। और इस प्रकार मैं सफाई रखता हूँ। आप थाला बनाइए और एक वर्ष या सवा वर्ष के पौधे में आप कम से कम दो किलो वर्मी कंपोस्ट लीजिए और अगर साधारण खाद है तो कम से कम पाँच किलो लीजिए आप। मैंने इसमें क्या किया कि वर्मी कंपोस्ट के मैंने तीन बेड बनाए, जितनी मेरे को मात्रा चाहिए थी उनके तीन बेड बनाए। एक में मैंने ट्राइकोडर्मा को मल्टीप्लाई किया और दूसरे में मैंने सुडोमोनास को मल्टीप्लाई किया और तीसरे में मैंने पेसिलोमाइसिस को मल्टीप्लाई किया। सर्दियों में पेसिलोमाइसिस अगर आप देंगे तो आपके पौधों में जो फरवरी में जाकर अटैक आता है वो नहीं के बराबर आएगा या नहीं आएगा। उन तीनों का मल्टीप्लाई किया, फिर उस खाद में मैंने पिछहत्तर पिछहत्तर ग्राम डीएपी, यूरिया, पोटास और सिंगल सुपर फास्फेट मिलाया और उसमें 10 ग्राम जिंक सल्फेट और 10 ग्राम मैग्नीशियम सल्फेट मिलाया और इन सबको एक साथ मिलाकर मैंने कैनोपी के पास दिया और इसको ढककर मैंने पानी दे दिया। पौधे आपके सामने हैं कि हाँ किस प्रकार है और कितने अच्छे छत्रक का निर्माण हो रहा है। किसान साथियों, <clears throat> मैंने ये एक वर्ष से डेढ़ वर्ष के पौधों की बताई। अगर आपके पौधे हैं, आपने खाद नहीं दिया तो अभी भी दे सकते हैं, कोई नुकसान नहीं है। एक प्रयोग मैंने और किया था, वो प्रयोग था कि पौधे कब लगाए। किसान साथियों, मैंने नवंबर दिसंबर में पिछले वर्ष पौधे लगाए थे। वो पौधे कैसे हो रहे हैं और उनकी कटिंग भी मैंने सितंबर में की थी। आइए मैं आपको किसान साथियों देखिए, इनमें से एक ये पौधा है जो मैंने दिसंबर के पहले हफ्ते में या नवंबर के अंतिम में लगाया था और उसमें एक वीडियो भी डाली थी कि जैविक विधि से पौधारोपण कैसे करते हैं। उसमें केवल मैंने गोबर की खाद में ट्राइकोडर्मा और बवेरिया बसियाना और ये सुडोमोनास मिलाया था और वो मिलाकर लगाया था। और देखिए पौधे, इनकी भी कटिंग उतनी ही कर दी है और कितना अच्छा चल रहा है। और अगले वर्ष मैं इससे सर्दियों की फसल लूँगा। कोई सा पौधा देखिए, ये पौधा देखिए कितना अच्छा है, कितना बड़ा। मेन चीज़ है, जो सबसे मुख्य चीज़ है कि हमें पहले डेढ़ वर्ष में उसका छत्रक निर्माण करना है, उसकी शाखाओं को इतना मजबूत करना है कि आप उससे फल ले सके। ये जो ये मेरे पौधे हैं जिन पे के कहीं कई वैरायटी के पौधे हैं, इनको अब मैं फसल लेने के बाद हटाने जा रहा हूँ। किसान साथियों, ये थी मेरी प्रस्तुति कि एक से डेढ़ वर्ष के पौधों में आपको अब क्या काम करने हैं और खाद देना है तो कितना देना है, आप खाद दीजिए और इनमें अगर कर सकते हैं तो अभी थिनिंग कर दीजिए, जितनी शाखाएं आपको रखनी है उतनी शाखाएं रखिए। ये इस चीज़ पर निर्भर करता है कि आपके पौधे की अवस्था क्या है। इसी के साथ विदा लेता हूँ। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।